हाय फ्रेंड्स, वेलकम, स्वागत है आप सभी का। और जो लोग, जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है उन लोगों के लिए गुड न्यूज़ है और थोड़ी सी उम्मीद तो जगी है। जी हाँ, DLED को एनसीटीई ने फिर बताया मान्य, जगी आस। चलिए आइए पूरी न्यूज़ यहाँ पे देखते हैं आखिर मामला क्या है। अभी तक आपने देखा था कि DLED को अमान्य बता दिया गया था, एनसीटीई ने खुद ही मान्यता नहीं दी थी, अब फिर से एनसीटीई ने इसको मान्यता दी है। तो वजह क्या है, रीज़न क्या है, सब कुछ हम इस वीडियो में देखते हैं। लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए। ये न्यूज़ जो है वो हिंदुस्तान स्मार्ट की तरफ से यानी हिंदुस्तान पेपर में छपी हुई है। पटना की न्यूज़ है क्योंकि ये केस जो है DLED का पटना में क्या पटना के हाई कोर्ट में चल रहा है। अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए विशेष रूप से आयोजित 18 महीने के DLED कोर्स को राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा सॉरी राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद यानी एनसीटीई ने एक बार फिर मान्य बताया है। एनसीटीई की माने तो यह कोर्स विशेष परिस्थिति में कराया गया था और यह शुरुआत से ही 18 महीने का था। एनसीटीई अभी भी कह रहा है कि ये जो कोर्स है वो 18 महीने का था, बिल्कुल न शुरू से ही क्लियर था। जिन लोगों ने DLED आप लोगों ने किया तो आपको भी पता है कि ये कोर्स 18 महीने का था, लेकिन विशेष परिस्थिति में कराया गया था। बिल्कुल सही है, अनट्रेंड टीचर बहुत सारे थे, उनको ट्रेंड करना था, मेन यही मोटिव लेके चला था NIOS. एनसीटीई द्वारा स्पष्ट करने के बाद प्रदेश के प्रदेश भर के दो लाख तिरसठ हजार शिक्षकों में उम्मीद जागी है। ज्ञात हो कि 18 महीने का DLED कोर्स करने वालों पर शिक्षक नियोजन में शामिल होने पर रोक लगी है, क्योंकि मैं बार-बार आपसे कह रही हूँ कि बिहार में शिक्षक नियोजन जो है उसकी प्रक्रिया शुरू होने वाली है, चाहे आई थिंक हो भी चुकी होगी, लेकिन वहाँ पे प्राइमरी लेवल के लिए 1 लाख के समथिंग जो वैकेंसीज आने वाली थी और उसमें जो है जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है वो लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। 6 महीने का इंटर्नशिप जरूरी नहीं। अब यहाँ पे भी देख लेते हैं, जो मैं आपसे पहले भी मैंने कहा था कि यहाँ पे इंटर्नशिप की वजह से ही यहाँ पे 18 महीने का ये कोर्स किया गया था। तो एनसीटीई ने खुद 18 महीने के कोर्स को मान्यता दी थी और हमने आपको पहले भी कहा था कि एनसीटीई और मानव संसाधन विकास मंत्रालय एमएचआरडी यानी एचआरडी के जिसको हम नाम से जानते हैं, उसने इसको मान्यता दी थी और इस कोर्स की अवधि को विशेष रूप से 2 साल से घटाकर 18 महीने किया गया था। और यानी कि मान्यता देने के बाद ये पता था एनसीटीई को भी और एचआरडी को भी पता है कि ये कोर्स जो है वो 18 महीने का होने वाला है। एनसीटीई के अनुसार चूंकि यह कोर्स करने वाले तमाम शिक्षक हैं जो स्कूलों में पहले से पढ़ा रहे हैं, ऐसे में इन शिक्षकों को 6 महीने की इंटर्नशिप करने की ज़रूरत नहीं थी और इसलिए इनके कोर्स की अवधि 18 महीने रखी गई थी, क्योंकि ये टीचर थे, अनट्रेंड थे, लेकिन इनके पास कोई टीचिंग एक्सपीरियंस नहीं था, लेकिन ये एक टीचर थे, इसलिए इनका जो कोर्स है दो साल का ना करके अठारह महीने का रखा गया है। जनरली जो लोग अनट्रेंड होते हैं, जो टीचर नहीं होते हैं और जो लोग ग्रेजुएशन ट्वेल्थ के बाद DLED करते हैं, तो उन लोगों के लिए दो साल का ये कोर्स रखा जाता है। इनको लेकर एनसीटी ने आदेश भी निकाला है और इसके अलावा राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान के चेयरमैन सीबी शर्मा ने इसको लेकर संसद से बने कानून का हवाला देते हुए कहा कि 18 महीने का DLED कोर्स करने वाले ट्रेंड शिक्षक ही माने जाएंगे, जो कि सीबी शर्मा शुरू से कह रहे थे। और जब ये अभी बिहार की बात आई थी शिक्षक नियोजन की, उसमें भी इन्होंने ये कहा था कि जो ये कोर्स है वो बिल्कुल वैलिड है, मान्य है और एनसीटी को ये मानना पड़ेगा। और आखिरकार एनसीटी जो है वो मानने को तैयार हो भी गया है, लेकिन जब तक ये चीज़ें प्रूफ के साथ में ना आ जाए तो हम कुछ नहीं कह सकते हैं। अभी अप्रशिक्षित शिक्षकों को कराया गया था यह कोर्स, तो देश भर के तेरह लाख अप्रशिक्षित शिक्षकों का यह कोर्स कराया गया था और इसमें बिहार के भी दो लाख तिरसठ हजार शिक्षक शामिल थे। वहां एनसीटी के आदेश के बाद शिक्षक एक बार फिर बिहार सरकार से अपना निर्णय बदलने की उम्मीद में उम्मीद करने लगे, यानी कि वहां पे जो वैकेंसीज आ रही हैं, टीचर की वैकेंसीज बहुत सारी आ रही हैं, प्राइमरी लेवल की भी आने वाली है, जहां पे DLED जो है एलिजिबिलिटी DLED उसकी होगी, तो वहां पे जिन लोगों ने NIOS से DLED किया था उसको बिहार सरकार ने अमान्य घोषित कर दिया। और रीजन सिर्फ ये बताया कि ये जो कोर्स है वो अठारह महीने का है और साथ ही साथ में ये भी कहा कि अठारह महीने का कोर्स जो होगा वो मान्य नहीं होगा। और इसी के साथ में एनसीटी ने भी ये कह दिया था कि जो ये कोर्स है वो मान्य नहीं होगा क्योंकि ये कोर्स अठारह महीने का है, दो साल का नहीं है। और एनसीटी के रूल बुक में है कि जो DLED है, जो कोर्स यहाँ से टीचिंग वाले होते हैं वो दो साल के कंपलसरी होने चाहिए। लेकिन अब एनसीटी ने आखिर मान लिया है, मान्य बताया है, एक उम्मीद अभी जगी है। एनसीटी ने कहा कि शिक्षक नियोजन में DLED वालों ने शामिल करने की मांग दोहराई है। सीधी सी बात है, होना भी चाहिए क्योंकि वो जब उन्होंने एक डिग्री, एक डिप्लोमा लिया है तो उनका हक बनता है इस नियोजन में शामिल होने का। अठारह माह का शिक्षक प्रशिक्षण कोर्स विशेष परिस्थिति में कराया गया था क्योंकि अनट्रेंड टीचर थे, उनको ट्रेंड करने के लिए कोर्स कराया गया था। अब शिक्षक सरकार से निर्णय बदलने की उम्मीद करने लगे हैं। जब एनसीटी ने मान्य कर दिया यदि कह दिया है तो हंड्रेड परसेंट जो सरकार वहाँ की गवर्नमेंट है बिहार की, तो उसे भी इस चीज़ को बदलना पड़ेगा, उसे भी जो है इस कोर्स को मान्यता देनी पड़ेगी। दो लाख तिरसठ हजार शिक्षकों ने बिहार से DLED किया है और तेरह लाख देश भर के शिक्षकों ने कोर्स किया था। अब यहाँ पे थोड़ा देख लेते हैं जो एनसीटी के प्रभु यादव रेगुलेशन अथॉरिटीज है वो क्या कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि NIOS द्वारा यह कोर्स करवाया गया था, इन शिक्षकों को अगर बिहार सरकार नौकरी देती है तो एनसीटी को कोई आपत्ति नहीं होगी। वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज आपकी यहाँ पे बन जाती है कि जो एनसीटी के प्रभु यादव रेगुलेशन अथॉरिटी हैं वो खुद कह रहे हैं कि NIOS द्वारा कोर्स करवाया गया था और बिहार गवर्नमेंट यानी एनसीटी ने इसको मान्य कर दिया है, मान्यता दे दी है। पूरा दरोमदार जो है वो बिहार सरकार के ऊपर है कि बिहार सरकार इसको मान्यता देगी, यानी कि दे सकती है, नहीं देती तो बिहार सरकार के ऊपर है। लेकिन अब यहाँ पे एनसीटी का जो एक साया था खतरे वाला वो हट चुका है, एनसीटी ने मान्यता दे दी है। वो खुद स्पष्ट कह रही है कि बिहार सरकार नौकरी देना चाहती है तो एनसीटी को कोई आपत्ति नहीं होगी।
यानी कि जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है वो एलिजिबल होंगे। बहुत अच्छी न्यूज़ है आप लोगों के लिए ये। तो वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, वीडियो को लाइक करिए, शेयर जरूर करिएगा हंड्रेड परसेंट। साथ ही साथ में कमेंट्स करके बताइए कि जो एनसीटीई ने इसको मान्यता दोबारा दी है तो कैसा लग रहा है आपको। I think अभी ऐसा प्रूफ के तौर पे कुछ यहाँ पे नहीं है, लेकिन न्यूज़ में जो ये चीज़ आई है, जो ये बयान आया है, इसे आप मान सकते हैं प्रभु यादव का है और ये बयान इस तरह के गैर जिम्मेदाराना नहीं हो सकते हैं। तो बिल्कुल आप जो है DLED बिहार में जो शिक्षक नियोजन भर्ती हो रही है उसके लिए आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।